हेलो दोस्तों, आज हम एक बार दोबारा से बात करने वाले एक अच्छे नए शेयर से रिलेटेड जिसका नाम है Newgen Software Technology Ltd। तो इस शेयर से रिलेटेड हम जानेंगे, ठीक है ना। आज मार्केट में एक गिरावट हुई, बट स्टिल ये शेयर लगभग पाँच परसेंट की अपसाइड पोटेंशियल के साथ बंद होता हुआ नजर आया। रीजन क्या है और प्लस में क्या ये शेयर करके दिखा सकता है, उस सब चीज़ों से रिलेटेड बातें करेंगे। बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े, हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे channel I am Smallcap Investor को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट करिए, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है। आप क्या कर सकते हैं, आप कर सकते हैं, सीख सकते हैं। सीखने का तरीका क्या है, आप जाइए वीडियोस को देखिए। आप जितनी ज़्यादा वीडियोस को देखेंगे आपको यहाँ पर चीज़ें समझ में आएगी कि किस तरीके से यहाँ पर चीज़ें काम करती हुई नज़र आती है, ठीक है ना। आपका बहुत सारी चीज़ों में हेल्प होती हुई नजर आएगी। तो वीडियोस जाके एक एक करके देखिए, सीखने की कोशिश करें, कमेंट करें, है ना, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब भी करें। और अगर बारीकियां सीखना चाहते हैं तो हमारा ये कोर्स है जिसमें basics to advance technical research, fundamental, कब लेना है, कब बेचना है, क्यों शेयर भागते हैं, क्यों शेयर गिरते हैं, यही तो आपका क्वेश्चन होना चाहिए ना कि STOCK MARKET में ये शेयर क्यों भागा, ये शेयर क्यों गिरा, वो आपके आंसर मिलने चाहिए। ये मिल गए, आपका यहाँ पर काम खत्म, ठीक है। वो आपको चीज़ें यहाँ पर समझ में आ जाएगी। बड़े आसान तरीके से यहाँ पर पढ़ाया जाता है। पच्चीस हज़ार रुपये का कोर्स है, एक थ्री मंथ्स का हैंड होल्डिंग है। एक बार कोर्स कंप्लीट होने के बाद सिंपल आपको क्या करना है, एक साल एक्सपीरियंस ले लीजिएगा। जो बताया उसके बेस पे या तो लाइव ट्रेडिंग या फिर आ, आप पेपर ट्रेडिंग कुछ भी करके देखिएगा, है ना। थोड़े से पैसे से स्टार्ट करिएगा, आपको धीरे धीरे चीज़ें समझ में आएगी। Double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दो नंबरों को सेव कर लीजिए, इंक्वायरी करिए। और अगर साथ में काम करना है तो भी आप इन नंबरों पे कांटेक्ट करके साथ में काम कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ते हैं, हम बात कर रहे हैं Newgen Software Technologies Ltd। तो कंपनी करती क्या है, कंपनी आईटी की एक दिग्गज कंपनी है, ठीक है। Is a global software company and engage in the business of software production, development including design, है ना। ये सब चीज़ों में ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है। आप जाके एक बार देख सकते हैं, आपको यहाँ पर पता चलेगी ये कंपनी के बारे में और जानना है तो इनके आप जाइए वेबसाइट पे, वेबसाइट पे जाएंगे, इनका प्लेटफॉर्म क्या है, ठीक है ना, किस प्लेटफॉर्म पे ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है। एज वेल एज यहाँ पर समझ में आएगा कि किस किस कंपनीज को कहाँ कहाँ ये हेल्प करती हुई नजर आती है, जैसे कि फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, इंस्टीट्यूशन फर्म्स, है ना, insurance firms, government organisation, health care, energy, share shared services, उन सभी चीज़ों को uh, जितनी भी कंपनी है उन्हें यहाँ पर कैटर करती हुई नजर आती है। कस्टमर की बात करें तो इनके कस्टमर्स भी देख सकते हो, ठीक है ना, कि इनके कस्टमर कौन कौन से हैं। जाइए, आपको यहाँ पर सब कुछ पता चलती हुई नजर आएगी। तो एक बार जाके आप देख लीजिए, आपको पूरा का पूरा एक आइडिया लगता हुआ नजर आएगा। यहाँ पर आपको पता चलेगा किस किस कंपनी के ब्रांड से रिलेटेड काम करती है, सारे दिग्गज ब्रांड है, राइट। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं। तो सबसे पहले स्मॉल कैप शेयर है, चौदह हजार चार सौ अस्सी करोड़ मान के चलिए, fourteen thousand four seventy nine crore rupees का मार्केट कैप है। इकसठ का पीई है, इंडस्ट्री का पीई थर्टी सिक्स का है, आर ओ सी आर ओ ई काफ़ी बेहतरीन नजर आती है, ठीक है। फेस वैल्यू की बात करें दस का फेस वैल्यू है, डिविडेंड भी देती है थोड़ा बहुत, एज वेल एज यहाँ पर देखें तो यहाँ पर कंपनी लगभग लगभग डेट फ्री यहाँ पर नजर आती है। काफ़ी अच्छी sales growth, return on asset है ना, यहाँ पर जीपीएम लास्ट क्वार्टर, वो सब चीज़ यहाँ पर अच्छ-, सब कुछ अच्छा नजर आता हुआ दिखाई देता है। तो कंपनी क्या है ओवरऑल यहाँ पर on the basis of these things है ना, यहाँ पर अच्छी नजर आती है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न भी देखोगे तो यहाँ पर दो हज़ार अठारह में आई थी और दो हज़ार अठारह में आने के बाद शेयर ने यहाँ पर आप देख सकते हैं तहलका मचाते हुए नजर आई है। अच्छे खासे तरीके से शेयर यहाँ पर भागता हुआ नजर आ रहा है, वो आप यहाँ पर देख ही सकते हैं। और आगे बढ़ते हैं तो आपको यहाँ पर समझ में आएगा कि कंपनी के आ, अभी नंबर आते हुए दिखाई दिए है मार्च दो हज़ार चौबीस में के, है ना, तो मतलब क्यू फोर के नंबर आए तो आपको समझ में आएगा हाईएस्ट एवर सबसे पहले तो कंपनी की सेल्स आई है, as well as highest ever ही कंपनी का यहाँ पर प्रॉफिट आता हुआ दिखाई दिया है और हाईएस्ट एवर ही मार्जिन कंपनी के दिखाई दे रहे हैं। तो कंपनी ईयरली क्वार्टरली बेस पे नहीं, पिछले बारह क्वार्टर में हाईएस्ट एवर यहाँ पर सब चीज़ प्रोड्यूस करती हुई नजर आई है। तो क्या है ओवरऑल, ओवरऑल देखा जाए तो ओवरऑल काफ़ी अच्छी नजर आती है। इसके अलावा ईयरली बेस पे यहाँ पर आप जाओगे तो ईयरली बेस पे भी आपको यहाँ पर चीज़ें समझ में आएगी कि कंपनी किस तरीके से धीरे धीरे ग्रेजुअली बढ़ती हुई नजर आई, जहाँ पर एक सौ नब्बे करोड़ रुपए की सेल्स दो हज़ार तेरह में थी, ठीक है। अभी बात करें तो दो हज़ार चौबीस में लगभग ग्यारह सौ छत्तीस करोड़ रुपए की सेल्स के आसपास आ गए हैं। तो यहाँ पर अच्छा खासा फाइव टाइम्स यहाँ पर कंपनी का काम होता हुआ नजर आया है, ठीक है। नेट प्रॉफिट भी देखोगे तो अच्छे खासे तरीके से बढ़ रहा है। ये जो चीज़ें क्या बताती है, ये चीज़ें बताती है कि लॉन्ग टर्म में एक शेयर किस तरीके से भागता हुआ परफॉर्म करता हुआ दिखाई दे सकता है। रिजर्व्स की बात करें तो देखिए एक हज़ार करोड़ के रिजर्व जो कि धीरे धीरे बढ़े हैं। बोरोइंग यहाँ पर बयालीस करोड़ की है, ना के बराबर बोरोइंग है। इन्वेस्टमेंट कंपनी का तीन सौ चौरानवे करोड़ रुपीस का है। कैश की बात करें तो लगभग ढाई सौ करोड़ रुपए का कैश भी पड़ा हुआ है। और यहाँ पर आपको पता चलेगा कंपनी ने जैन दो हज़ार चौबीस में ही वन रेशो वन का क्या दिया है, बोनस दिया है। अदरवाइज ये शेयर की कीमत कितनी थी, टू थाउजेंड प्लस की यहाँ पर शेयर की कीमत थी। और डिविडेंड हर साल डिविडेंड देती हुई नजर आ रही है कंपनी और डिविडेंड बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। इससे पता चल रहा है कंपनी अच्छा खासा काम कर रही है। इसके अलावा आगे बढ़ते हैं, पॉजिटिव कैश फ्लोज है। यहाँ पर हम बात करें प्रमोटर्स की होल्डिंग तो 55% के आसपास की प्रमोटर्स की होल्डिंग है। एफ आई की बात करें, एफ आई के यहाँ पर जो नंबर्स है, है ना, यहाँ पर बढ़ते हुए नजर आए हैं, अच्छी बात है। डी आई की बात करें लगभग नौ परसेंट की होल्डिंग यहाँ पर डी आई भी रखते हैं। पब्लिक की होल्डिंग कम होती हुई नजर आई है, फिर भी एटीन परसेंट है, ठीक है ना, अच्छी खासी यहाँ पर होल्डिंग है। मुकुल महावीर अग्रवाल सर ने अभी जून दो हज़ार तेईस में यहाँ पर निकलते हुए नजर आए हैं, फिर उस, भी उसके बाद ये शेयर भागते हुए नजर आए। तो इससे क्या पता चलता है, इससे ये पता चलता है कि किसी को नहीं पता कि भविष्य की गर्भ में क्या छुपा हुआ है, है ना, जो कहा जाता है ना। तो इसका मतलब क्या है कि किसी को नहीं पता कि शेयर कौन सा कितना जा सकता है। काफ़ी लोग जल्दी प्रॉफिट बुक कर देते हैं, काफ़ी लोग उसे चिपके रहते हैं, ठीक है ना। काफ़ी जब चिपके रहते हैं तो ये भी हो सकता है कि उनके अच्छे पैसे बन गए, कभी ये भी हो सकता है कि चिपके रहने के पर उनके पैसे ही नहीं बने, तो वो सब चीज़ चलती है। बट ठीक है, अच्छा खासा फिर भी इनका पोर्टफोलियो देखोगे तो फोर थाउजेंड करोड़ रुपीज़ से ज़्यादा का पोर्टफोलियो है, अच्छा खासा इनका पोर्टफोलियो नजर आता है। ट्रेड ट्रेड्स की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है ना, यहाँ पर अभी बाइंग सेलिंग चलती रहती है, वो सब चीज़ यहाँ पर दिखा रखा है। अब बात करेंगे चार्ट से related, but before that chart में आगे बढ़े जाने आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, I am Smallcap Investor, channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, वीडियोस को जाके देखना है, सीखना है, सीखोगे तो आगे बढ़ते हुए नजर आओगे। इसके अलावा आप क्या कर सकते हो, हमारे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो, साथ में काम करना है तो भी इन नंबरों पे कांटेक्ट करके साथ में यहाँ पर काम भी कर सकते हो। आपका यहाँ पर दोनों तरीके से ही फायदा होता हुआ नजर आएगा, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर आप जाओगे तो आपको यहाँ पर पता चलेगा कि शेयर ने किस तरीके से अच्छे खासे रिटर्न यहाँ पर देते हुए नजर आया है। शेयर अब क्या यहाँ पर नजर आता है उससे रिलेटेड ही बातें कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपको समझ में आ रहा होगा कि शेयर लगातार जैसे ही रिजल्ट आया भागता हुआ नजर आया और 52 वीक हाई पे अगेन दोबारा पहुंचता हुआ नजर आया। क्या अभी ले सकते हैं? तो बिल्कुल लेने की आप कोशिश कर रहे हो तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर को खुद की स्टडी करके ही करना, ठीक है ना। मैं अपने लेवल देता हूँ। सबसे पहली बात, जब इतने टॉप पर कोई भी चीज़ खरीदी जाती है ना तो स्टॉप लॉस को हमेशा फॉलो किया जाता है। स्टॉप लॉस क्या है? स्टॉप लॉस बनेगा इसका नौ सौ सत्तर रुपये के आसपास का स्टॉप लॉस बनेगा, ठीक है, जो कि लगभग पचास पचपन परसेंट, पचास पचपन रुपये होते हैं, फिफ्टी फिफ्टी फाइव रुपीज़। और शेयर जैसे ही यहाँ पर हाई को निकालेगा, ठीक है, शेयर और ज़्यादा ऊपर जाता हुआ नजर आ सकता है। बट और अच्छा लेवल कौन सा हो सकता है? एक अच्छा लेवल हो सकता है जब शेयर आपको नौ सौ रुपये के आसपास मिल जाए। नौ सौ रुपये पे मिल जाता है तो मुझे लगता है कि वहां पर से एक धीरे धीरे एक्युमुलेशन करना चाहिए। क्यों? क्योंकि कंपनी अगले क्वार्टर के नंबर भी और अच्छे प्रेजेंट कर सकती है और उस केसेस में शेयर और ज़्यादा अच्छे खासे तरीके से भागता हुआ नजर आ सकता है। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन बिल्कुल नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को सीखने पे फोकस करना है। सीखने के तरीके मैंने आपको हमेशा बताए हैं, कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है ना। So thank you so much, God bless.